हेलो वेल्कम दोस्तों मैं हो निल कुमार राटर और आप लूजी चनल दोस्तों अगर आप इस वीडियो का थेखकर इस वीडियो पर आए हैं तो जाहिए शी वाते दोस्तों आप MS-Word शीख रहे हैं या फिर MS Word सीखना चाहते हैं या फिर आप MS Word में प्रैटिस कर रहे हैं तो तो दोस्तो इस वीडियो में आपको home tab के बारे में बताऊंगा with example full detail में तो दोस्तो बढ़ी रहे हैं इस वीडियो में दोस्तो ms word के home tab में अधिकतर जो है हमारी जो है tax की formatting के ही option होते हैं तो पहले हम यहां पर एक paragraph निकल कर रहता है तो यह हमारे पास practice के लिए होता है तो अभी मैंने यहां पर जो भी matter selection किया होगा सिर्फ उतने ही matter पर उतने ही paragraph पर काम होगा यहां से जो भी हम इस पर अप्लाई करेंगे वह सब ओकी तो हमने जो matter selection कर रहा है देखो हम अगर यहां पर इसकी writing change करना चाहते हैं तो यहां से हम कोई भ उनी fonts के उपर उनी text के उपर यह हमारे जो font है वो apply होंगे अब यहां से जो भी font मुझे चाहिए उस font को मैं यहां से ढूनकर और simple बस उस पर मुझे mouse का left click करना है और वो font हमारे selected text पर apply हो जाता है उसके बाद यहां पर font का size दे रखा है जो भी size हमें requirement है वो हम यहां से चु हम यहां से दिया है भी वही same काम हम यहां से भी कर सकते हैं यहां से font के size को हम increase कर सकते हैं और यहां से हम font के size को decrease कर सकते हैं नेक्स नमारा यहां पर यह बोल्ड बटन है, जो भी मैटर हमने स्लेक्शन किया होगा, उसके उपर यह बोल्ड बटन अपलाई होगा, जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं, तो देखें यहां पर यह बोल्ड बटन अपलाई होगा, जो भी टैक्स हमने स्लेक्ट किया होगा था, व जो भी मेंटर हमने सेलेक्शिन गिया हुगा उनी सब के ओपर यह सब अपलाई होते हैं और यहां से है यह स्ट्रीक थो तो यहां पर जो भी लाइन मैंने स्ट्रीक थो जैसे हम क्लिक करते हैं यहां पर टैक्स को काटती हुई इस तरह से एक लाइन आती है और वापस से अगर अगर हम लिखते हैं 10th, 1st, 2nd, 3rd, 4rd या 10th 11 जो भी हम लिखते हैं तो जैसे हम लिखने के बाद 10th में मैं टी एच जो लिखा है लिखने के बाद अगर मैं stage देता हूँ keyword से तो automatic जो हमारा 10th हुए वो 10th में जो टी एच है वो auto adjust हुएता है अपने आप अगर मैं first लिखता हू कि अगर मैंने जो लिखना है 10th वो इस तरह से लिखना है मुझे जैसे रोमन में लिखते हैं बहुत से जगर लिखते हैं बहुत से student लिखते हैं अपने 10th 11 12 को इस तरह से ही लिखते हैं तो मैंने 10th सो लिखा है वो रोमन में लिखा है अभी आगर मैं space देता हूँ तो जो ह कि यह जो है option सब स्क्रिप्ट जैसे मिस पर क्लिक करते हैं तो जो हमारा टी एच जो character selection कर रिखे हमने वो नीचे की side में adjust होंगे और अगर इहां कि लिख करते हैं super script कर तो उपर की side में adjust होजेंगे अगर इसको हटाना होता है कि हर sentence का पहला character होता है वो capital होता है और उसके बाद के सारे ही character small होते हैं बट यहां से हम change कर सकते हैं मुझे अगर चाहिए कि सारे ही character मेरे capital में हो तो हम यहां से upper case apply कर सकते हैं और अगर हमें चाहिए कि यहां से सारे small में हो जाएं तो हम lower case अप्लाई कर सकते हैं अगर हमें वापस करना है sentence case तो यह sentence case का option दे रखा है नीचे यहाँ पर fourth option है आपका capitalize each word इसमें हर word का पहला character capital होगा यह देखी और बाकी सारे character small होगे और last जो options में toggle case इसमें जो हमारा हर word का पहला character small रहता है और बाकी सारे character capital रहता है तो जैसे भी हमें tax यहाँ पर apply करना हो जैसे हम अपने paragraph set करना हूओ हम यहाँ से अपने paragraph को set करता है फ्राल मैं भी इसको वापस sentence case apply कर जता हूँ OK यहाँ पर है हमारा highlight color कोई भी tocks हमने selection कर रखा है कोई भी paragraph हमने selection कर रखा है तो उसको हमें एक highlight color यहां से दे सकते हैं इस तरह से tax के पीछे background में color आता है highlight करने के लिए tax को और यह होता है हमारा font color तो जो भी font हमने selection, जो भी tax हमने selection कर रखा हुआ उनके fonts को हम इस तरह से color दे सकते हैं यहां पर है हमारा करना चाता हूँ, अपने tax को वापस से normal करना चाता हूँ इस तरह से, तो मैंने बस normally simple selection किया है अपने tax को और यहां से हम जैसे ही click करते हैं clear formatting पर हमारा जो formatting थी वो सारी सारी यहां से remove हो जाएगी हट जाएगी, तो जितना matter हमने selection किया होगा, उतने matter से हम जो है, यहां से formatting हट आ सकते हैं दोस्तों, यहां पर जो formatting clear करने का जो option है उसमें सारी formatting tax पे से हट जाती है, बट हमारा highlight color हमने जो apply कर रखा होता है वो यहां से clear formatting option से नहीं हटता है अगर हमें highlight color हटाना है यहां से, तो highlight color हटाने के लिए हमें वापस से highlight color के अंदर ही जाना होगा और वहां से हमें करना होगा no color next जो है हमारा यहां पर bullets तो यहां पर जितने भी paragraph हमने selection करोंगे, फ्याल में भी control A किया है, select all किया है तो यहां से हम अपने paragraph पर यहां से bullets set कर सकते हैं, इस तरह से तो जो भी bullet हमें better लगता है उस bullet हम के लिए करेंगे, वो पर यहां पर हमारे सभी paragraph पर apply हो जाता है वापस से इसको हटाना है, तो यहीं से option दे रखाए none का, जैसे इंदन पर के लिए करते हैं वो सारे bullets जो यहां से remove हो हो जाते हैं, ऐसे ही हम यहां से numbers, alphabet और यह सब apply कर सकते हैं, तो जो भी हमें अपने paragraph के bullets के set करना हो, पर आपको show करना हो, वो हम यहां से apply कर सकते हैं, ओकी फिलाल मैं यहां से इसको हटा देता हूं अगला जो option है यहां पर हमारा जो text है, वो left side से align है कभी भी हम normal file पर जब type करते हैं, तो हमारा जो सारा matter हो left side से ही start होता है, देखे इस तरह से ओके, तो अब ही जो हम चाहते हैं कि सारा matter जो हमारा right से align हो जाए, तो हमने control A किया, select all किया, और यहां से हम text को right में align कर सकते हैं यह देखे, वापस मुझे left में करना है तो left में कर सकते हैं, center में करना है तो center कर सकते हैं तो फिलाल मैं इसको वापस left में कर जाता हैं और left में align देखते हुए अगर हम चाहते हैं कि right से जो हमारा matter आता है अगला जो option है, यहां पर देखे, अभी मुझे इन paragraph इस वाले paragraph के नदर lines के बीच में थोड़ा सा gap बढ़ाना है तो यहां पर यह option दे रखा है, हमारा line spacing यहां पर click करेंगे, हम जो भी अपने spacing चीए अपने हैसाफ से हम यहां पर apply कर सकते हैं अपने document के साफ से, अपने paragraph के साफ से तो अभी फिलाल मैं इसको वापस कर देता हूँ और अगला जो option यहां पर दे रखा है हमारा increase indent and decrease indent मैंने जो भी टैक्स, जो भी paragraph अपने selection कर रखा है उस paragraph को हम increase indent से right side में थोड़ा सा shift कर सकता है इस तरह से, एक बार में आधा इंस shift होता है और अगर इसको वापस करना है हमें तो decrease indent से हम वापस कर सकता है इस तरह से, ओकी अभी यहां पर देखो यह a to z जो लिखा हुआ है यह हमारा home tab में अभी use नहीं होगा यहां पर जब insert tab आगे जब बताएंगे चलकर तो टेबल के option में यह जो हमारा a to z option जो है वो use होने वाला है तो इसको हम वहीं पर बताएंगे अभी यहां पर यह पर paragraph को highlight करने के लिए यहां पर हमारा text को highlight करने के लिए यह option था और यहां लाइन देनी है तो यहां से हम आउटसाइड बॉर्डर पर किलिक कर गए अपने पर आपको एक बॉर्डर दे सकते हैं वापस से इस बॉर्डर को मुझे हटाना है तो फिर से स्लेक्शन कर गए हम यहीं से इक नौ बॉर्डर को और जो भी फॉर्मेटिंग हमें यहां से चे पहले सी बनी फॉर्मेटिंग है तो बस इसके पर हम माउस का पॉइंटर लेके जाते हैं और देखे फॉर्मेटिंग जो है इसकी वह यहां पर सो हो जाती है और जो भी फॉर्मेटिंग हमें यहां पर अपने पर अप्लाई करन है वही फॉन्ट हमारे पूरी फाइल पर जो है अप्ला ही हो जाता है ओके और सिंपल लास्ट यहां पर आप्शन है फाइंड रिप्लेशन तो दोस्तों फाइंड बटन से हम अपनी फाइल के अंदर कोई भी टैक्स कोई वर्ड हम फाइंड करना चाहते हैं तो सिंपल हमें कर लिखा रहा है ओ एन तो फाइंड पर जैसे हम क्लिक करते हैं अपने हमारे टैक्स जो है फाइंड करके निकलता है यह देखें यहीं पर एक ओप्शन दे रखा है हम पास रिप्लेश तो जो भी हमने वर्ड फाइंड किया भी ओ एन और तो इस वर्ड को मैं आउप मैं करना इसको तो यहां से रिप्लेश ओल कर देंगे तो एक बार में ही सारे जितने भी हमारे ओन लिखे हुए थे वह सारे ही आफ में कनवर्ट हो जाएंगे अगला जो अप्शन यहां पर दे रखा है यहीं पर गोटू तो गोटू में हम किसी भी पेस पर किसी भी डारेक्ट जाना है तो गोटू पर क्लिक किया सीधे पर पहुंच जाते हैं बट अभी फिलाल हम यहां पर लाइन वाल उप्शन चला के देखते हैं तो मुझे यहां से अपनी लाइन में 20 जो लाइन नंबर है उस पर डारेक्ट पहुंचना है तो जैसे हम गोटू क्लिक करते हैं तो अभी जो हमारा करसर आया है वो बीश्वी लाइन पर रखा हुआ है तो फाइंड और रिप्लेस हमारा यहां पर चल चुका है आगे हमारा स्लैक का उप्शन है स्लैक्ट और पूरे टैक्स को एक साथ स्लैक करने के लिए यहां से हम पूरी फाइल को एक साथ स्लैक्शन कर सक यहां से select object के option से, एक बार इसके click करेंगे और इसको दो मांश से सभी object को इस तरह से चालुसरप से cover कर लेंगे तो वो सारे ही object एक साथ select हो जाते हैं, या फिर हम direct भी selection कर सकते हैं, एक बार किसी और दूसरे जो भी ऑब्जेक्ट होने हैं उन पर क्लिक करते जाएंगे तो सारे उब्जेक्ट हमें एक साथ सेलेक्षिन कर सकते हैं प्यालन को डिलेट कर देता हूं एक option और है यहाँ आपको स्टार्टिंग में पहले option दे रखा है है और वह कोई थीचस इस तो सिंपलक करना है मुझे यहाँ पर जाते है अभी गया है यहाँ पर हमारे पास एक option हमने देखा था भी select text with similar formatting तो अगर मैंने यह formatting का text selection कर रखा है तो मैं चाहता हूँ कि यही same formatting पूरी फाइल में कहीं पर भी हो रखिया है तो वही formatting मुझे selection करनी है तो बस हमने यहाँ पर selection किया हुआ और simple इस वाले option पर हमें क्लिक करना है तो एक बार क्लिक करने पर वही same formatting के जो भी टैक्स होंगे वारे वह selection हो जाते हैं यह देखें और आगे जो हमारे option यहाँ पर है ठीक है और यहाँ पर है copy तो copy में भी हमें selection करना हो तो selection मेंने किया हुआ किया है और copy पर click किया copy करने पर मेंटर वहां से घटता नहीं है जाहां आए वही रहेगा उसके अधम जहां भी करसा रखेंगे वहां पर हम पेश करके उस copy की के वह मेंटर को ला सकते हैं तो दोस्त है मैं स्वर्ट का होम टाब है